Hello everyone, welcome to KV TEACHERS GUILD. So बच्चों, अभी हम स्टार्ट करेंगे क्लास टू इंग्लिश की यूनिट फोर का सेकेंड चैप्टर, जिसका नाम है माय नेम, मेरा नाम। ये स्टोरी है एक फ्लाई की, एक मक्खी की। तो स्टार्ट करते हैं। Once there was a little fly. Fly मतलब मक्खी। One day he could not remember. Remember मतलब होता है याद करना। His name. He tried, try मतलब कोशिश करना, कोशिश करना। And tried to remember it but it was no of use. So once मतलब एक बार, there was a little fly, एक बार एक छोटी मक्खी थी, मक्खी था, ये मेल फ्लाई है। वन डे एक दिन, he could not remember his name, एक दिन उसे उसका नाम याद नहीं रहा। Could not remember, वो याद ही नहीं कर पा रहा था कि उसका नाम क्या है, वो अपना नाम भूल जाता है। ही ट्राइड, वो कोशिश करता है, एंड ट्राइड, और कोशिश करता है, टू रिमेंबर it, उसे याद करने की। वो बहुत कोशिश करता है अपने नाम को याद करने की, but it was no of use, लेकिन वो किसी भी काम की नहीं कोशिश। यूज मतलब काम, लेकिन कोशिश ट्राई करना कोई यूज में नहीं आता, कोई काम में नहीं आता, मतलब कोशिश करने पर भी उसे उसका नाम याद नहीं आता। Now he had forgotten, forgot मतलब भूलना, his name. He asked, ask मतलब पूछना, एन एंट, एंट मतलब चींटी, ant do you know my name. Now he had forgotten his name, वो अपना नाम भूल जाता है। फॉरगॉट और रिमेंबर दोनों एक दूसरे के ऑपोजिट है, उल्टे हैं। रिमेंबर मतलब याद करना और फॉरगेट मतलब भूलना। तो नाम अपना वो भूल जाता है। ही आस्क्ड एन एंट, वो एक चींटी से पूछता है, ant do you know my name. वो कहता है कि चींटी क्या तुम्हें मेरा नाम पता है? नो मतलब पता होना, जानना। क्या तुम मेरा नाम जानती हो? The ant said I don't know, you may ask the tree I climb. Climb मतलब होता है चढ़ना।
इसे आप क्लाइंब नहीं बोलेंगे, बी साइलेंट है इसमें, climb. Okay, so the ant said, ant कहती है I don't know, मुझे नहीं पता। You may ask, तुम पूछ सकते हो, the tree I climb, जिस पेड़ पर मैं चढ़ती हूँ तुम उससे पूछ सकते हो। मुझे तो नहीं पता तुम्हारा नाम क्या है, तुम उस पेड़ से पूछो जिसको मैं क्लाइंब करती हूँ। The fly said, dear tree, do you know my name? The tree said, I don't know. You may ask the cow sleeping, sleep मतलब सोना, इन my shade, shade मतलब होता है छाया। सो द फ्लाई सेड, फिर फ्लाई वो मक्खी कहता है, डियर ट्री, प्यारे पेड़, do you know my name, क्या तुम्हें मेरा नाम पता है? The tree said, तो पेड़ कहता है, I don't know, मुझे नहीं पता। You may ask the cow, तुम उस काउ से, गाय से पूछ सकते हो, स्लीपिंग इन my shade, जो मेरी छाया में सोई हुई है। तुम मेरी छाया में जो काउ सोई हुई है उससे पूछ सकते हो अपना नाम। तो उसने पहले एंट से पूछा, एंट ने बोला ट्री से पूछो जिस पर मैं क्लाइंब करती हूँ। ट्री से पूछा, उसने कहा मुझे नहीं पता, मेरी छाया में जो गाय सो रही है तुम उससे पूछ लो। Now the fly went near, near मतलब पास, the cow and asked, dear cow, do you know my name? The cow said, I don't know. You may ask the grass, grass मतलब घास, I eat. Now the fly went, अब फ्लाई जाता है नियर the cow, cow के पास में, अब वो उस गाय के पास में जाता है, एंड आस्क्ड, और पूछता है, डियर काउ, प्यारी गाय, do you know my name, क्या तुम्हें मेरा नाम पता है? The cow said, तो गाय कहती है, I don't know, मुझे नहीं पता। You may ask, तुम पूछ सकते हो, the grass I ईट, तुम उस ग्रास से, घास से पूछ सकते हो जिसे मैं खाती हूँ, जिस घास को मैं खाती हूँ तुम उस घास से पूछ लो। Now the fly went to the grass and asked, dear grass, do you know my name? The grass said, I don't know. You may ask the leaves, leaves मतलब पत्तियां, Fallen, fall मतलब गिरना, on me. Now the fly went, अब फ्लाई जाता है ग्रास के पास, घास के पास, एंड आस्क्ड, और पूछता है, डियर ग्रास, प्यारी घास, प्रिय घास, do you know my name, क्या तुम मेरा नाम जानती हो? The grass said, तो घास कहती है, I don't know, मुझे नहीं पता। You may ask the leaves fallen on me, मेरे ऊपर जो लीव्स गिरी हैं, पत्तियां गिरी हैं, तुम उनसे पूछ सकते हो। Now the fly asked a leaf fallen on the grass, dear leaf, do you know my name? Now the fly asked, अब फ्लाई पूछता है, अ लीफ, लीफ मतलब एक पत्ती, लीव्स मतलब बहुत सी पत्तियां, तो वो एक पत्ती से पूछता है, फॉलन ऑन द ग्रास, जो घास पर गिरी थी, घास पर गिरी हुई एक पत्ती से वो पूछता है, डियर लीफ, प्रिय, अ, पत्ती, do you know my name, क्या तुम मेरा नाम जानती हो? The leaf was about to answer when the wind blew. Wind मतलब होता है हवा और ब्लू मतलब ब्लो करना, बहना। हवा जब चलती है, हवा जब बहती है, उसे बोलते हैं विंड ब्लो करना। So the leaf was about to, about to मतलब जो काम होने ही वाला होता है, अबाउट टू आंसर, तो वो पत्ती आंसर देने ही वाली थी, उसका जवाब देने वाली थी। व्हेन द विंड ब्लू, तभी क्या होता है, हवा चलती है। The leaf began to fly, और पत्तियां फ्लाई करने लगती है, उड़ने लगती है हवा में। सीइंग दिस, ये देखकर the fly remembered his name, fly को उसका नाम याद आता है। My name is fly, my name is fly, he said happily. Happily मतलब खुशी से, हैप्पी होकर। तो जब हवा चलती है, लीव्स फ्लाई करने लगती है। फ्लाई मतलब उड़ना। फ्लाई के दो मतलब होते हैं, एक तो जैसे फ्लाई, फ्लाई मतलब मक्खी, जैसे हाउस फ्लाई होती है और बटरफ्लाई होती है, ड्रैगन फ्लाई होती है। ओके, सो अलग-अलग तरीके की ये मक्खी होती है। सो एक फ्लाई मतलब होता है मक्खी, ये भी फ्लाई है, और एक फ्लाई मतलब होता है उड़ना, उसे भी हम फ्लाइंग बोलते हैं, फ्लाई करना। तो जब हवा चलती है, लीव्स फ्लाई करने लगती है और उन लीव्स को देखकर फ्लाई को उसका नाम याद आ जाता है और वो कहता है my name is fly, मेरा नाम फ्लाई है। He said happily, खुशी से वो कहता है। ओके, तो ये आपका चैप्टर है। एक बार एक फ्लाई होता है, once there was a little fly, छोटा सा फ्लाई था।
उसे उसका नाम याद नहीं आ रहा था। वो बहुत कोशिश करता है याद करने की, but it was of no use, लेकिन कोई फ़ायदे का नहीं, नाम उसे याद नहीं आता। He had forgotten his name, वो अपना नाम भूल चुका था। वो एक एंट से पूछता है, ant do you know my name? Ant क्या तुम्हें मेरा नाम पता है? एंट कहती है I don't know, मुझे नहीं पता। You may ask the tree I climb, जिस पेड़ को मैं क्लाइंब करती हूँ तुम उससे पूछ लो। फिर वो ट्री से पूछता है, dear tree do you know my name? Tree भी कहता है I don't know. You may ask the cow sleeping in my shade, मेरी शेड में जो काउ गाय सोई है तुम उससे पूछ लो। फिर वो काउ से पूछता है, dear cow do you know my name? Cow भी कहती है I don't know. You may ask the grass I eat, जो घास मैं खाती हूँ उस घास से तुम पूछ लो। फिर वो घास के पास जाता है और कहता है, dear grass do you know my name? घास भी कहता है I don't know. You may ask the leaves fallen on me, मेरे ऊपर जो पत्तियां गिरी है तुम उनसे पूछ लो। फिर वो एक लीफ के पास जाता है और कहता है, dear leaf do you know my name? क्या तुम्हें मेरा नाम पता है? Leaf was about to answer, वो लीफ आंसर करने ही वाली थी कि तभी विंड स्टार्टेड ब्लोइंग, हवा चलने लगती है। विंड ब्लू, हवा चलती है। And the leaf began to fly, और लीफ उड़ने लगती है। और उस लीफ को उड़ते हुए देखकर, फ्लाई करते हुए देखकर फ्लाई को उसका नाम याद आ जाता है और वो हैप्पीली खुशी से कहता है my name is fly, my name is fly. Okay, ये चैप्टर था। न्यू वर्ड्स देखते हैं पहले। लिटिल, लिटिल मतलब होता है छोटा। एंट चींटी, शेड छाया, जैसे पेड़ की शेड होती है। डियर प्रिय, ग्रास घास, विंड हवा, रिमेम्बर्ड याद करना, रिमेम्बर करना। Okay, next, now let us speak. Speaking की एक्टिविटी है। First question is how did the fly find his name? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जो, अ, फ्लाई थी उसको उसने अपना नाम कैसे फाइंड किया, कैसे ढूंढा? तो उसको अपना नाम याद आया जब उसने एक उड़ती हुई लीफ को देखा, एक फ्लाइंग लीफ को देखा। तो आंसर आप लिखेंगे the fly remembered, remembered, B E R E D, remembered his name. Fly को अपना नाम याद आया when he saw a flying leaf, जब उसने एक उड़ती पत्ती को देखा। Okay, the fly remembered his name when, when N.
When he saw a flying leaf. Next, if you forget your name, अगर आप अपना नाम भूल जाते हैं, होम वुड you ask, तो आप किससे पूछेंगे? सो, आप लिखेंगे I would ask, किससे पूछेंगे? I would ask my mother, अपनी मदर से पूछेंगे, अपने फ्रेंड्स से पूछेंगे, अपनी टीचर से पूछेंगे, my mother, my teachers, किसी का भी नाम आप लिख सकते हैं, और my friends, friends. Okay, next, now your teacher will take you to the class, school garden और ग्राउंड और क्लासरूम। आपकी टीचर अब आपको एक एक्टिविटी करनी है, let us listen, listening की एक्टिविटी है। आपको स्कूल के गार्डन में, ग्राउंड में या क्लासरूम में ले जाएंगी। Sit down under a tree, classroom में तो ट्री नहीं होगा, ठीक है। आप पेड़ के नीचे बैठ जाएंगे। क्लोज your eyes, आंखें बंद करेंगे। सिट क्वाइटली, शांति से बैठेंगे बिल्कुल चुपचाप, एंड लिसन, और सुनेंगे। What do you hear, आपने क्या सुना, आप क्या सुन रहे हैं। Can you recognise the sounds, जो साउंड्स, आवाज़ें आप सुन रहे हैं, क्या आप उन्हें रिकॉग्नाइज कर सकते हैं? रिकॉग्नाइज मतलब होता है पहचानना। क्या आप आंख बंद करके उन आवाज़ को पहचान सकते हैं? वो किसकी साउंड है? किसी इंसेक्ट की है, किसी बर्ड की है, किसी एनिमल की है? Discuss with your teacher and your classmates. आप अपनी टीचर और क्लासमेट्स के साथ डिस्कस करिए। जो भी साउंड आप सुनेंगे, किसी बच्चे की साउंड सुनते हैं या फिर आसपास कोई अगर, अ, रोड है उसमें कोई व्हीकल्स जाते हैं उनकी आवाज़ सुनते हैं, पेड़ों के पत्ती, पत्तियों की आवाज़ आपको सुनाई देती है जब हवा चलती है। जो भी साउंड आप सुनेंगे आंख बंद करके आपको बताना है वो किन की साउंड्स हैं, ओके, पहचानना है। Now can you make the following sounds, क्या आप ये साउंड्स प्रोड्यूस कर सकते हैं, इनकी आवाज़ें निकाल सकते हैं? काव लाइक अ क्रो, एक क्रो के जैसे काव काव करना। देखो ये है क्रो की साउंड, ओके, ये आपको प्रोड्यूस करनी है क्लास में। Then chirp like a sparrow, एक स्पैरो जैसे चर्प करती है, चीची करती है, वो साउंड आपको प्रोड्यूस करनी है। देखो ये एक स्पैरो की साउंड है, ओके, तो ये आप क्लास में प्रोड्यूस कर सकते हैं। नेक्स्ट है रोर लाइक अ लायन, एक लायन के जैसे आपको रोर करना है, दहाड़ना है। देखो लायन ऐसे रोर करता है, Okay, now meow like a cat. एक कैट के जैसे, जैसे कैट म्याऊ करती है वैसे आपको साउंड प्रोड्यूस करनी है इस तरीके से। Okay, now buzz like a bee. एक बी मधुमक्खी जैसे बज करती है वो साउंड आपको प्रोड्यूस करनी है इस तरीके से। Okay, now quack like a duck. एक डक जैसे क्वैक क्वैक करती है वो साउंड आपको प्रोड्यूस करनी है। देखो ये है डक की sound. Okay, quack quack. Next, now answer the following questions. इन क्वेश्चंस के आंसर दीजिए। Who forgot his name? कौन उसका नाम भूल गया था? So the blank the fly. Fly forgot his name. Fly अपना नाम भूल गया था। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। What is your name? आपका नाम क्या है? सो, आप कहेंगे my name is, मेरा नाम है, और फिर जो भी आपका नाम है वो लिखेंगे। When the fly forgot his name, जब फ्लाई अपना नाम भूल गया, who all did the fly ask? तो किन सबसे फ्लाई ने पूछा? सबसे पहले फ्लाई ने पूछा था एंट से, तो आप कहेंगे he asked, asked the ant, ant से उसने पूछा, एंट ने कहा ट्री से पूछो, फिर उसने ट्री से पूछा, ट्री ने कहा काउ से पूछो, फिर उसने काउ से पूछा, काउ ने कहा ग्रास से पूछो, फिर उसने ग्रास से पूछा, और ग्रास ने कहा लीव से पूछो, तो फिर उसने लीव से पूछा, and leaf. Okay, so he asked the ant, tree, cow, grass and leaf. ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Next, now complete the following sentences with suitable words from the help box. ये हेल्प बॉक्स है, इससे आपको सही वर्ड चुन के ब्लैंक्स को फिल करना है। कौन-कौन से वर्ड्स हैं हेल्प बॉक्स में? लीफ पत्ती, ट्री पेड़, ग्रास घास, काउ गाय, फ्लाई मक्खी। So the ant said, ant ने कहा, I don't know, मुझे नहीं पता। You may ask the blank I climb, तुम पूछो इससे जिसको मैं क्लाइंब करती हूँ। सो तुम पूछो ट्री से, you may ask the tree, तुम पेड़ से पूछ सकते हो। Now the tree said, tree ने कहा, I don't know, मुझे नहीं पता। You may ask the cow, तुम गाय से पूछो, स्लीपिंग इन my shade, जो मेरी छाया में सोई है।
Now the cow said, cow ने कहा, I don't know, मुझे नहीं पता। You may ask the blank I eat, तुम पूछो ग्रास से, घास से जिसे मैं खाती हूँ। The grass said, grass ने कहा, I don't know, मुझे नहीं पता। You may ask the leaves fallen on me, तुम पत्तियों से पूछो जो मुझ पर गिरी हैं, leaf. Now the seeing the leaf, leaf को उड़ते हुए देखकर, seeing the leaf fly, fly मतलब मक्खी भी होता है, फ्लाई मतलब उड़ना भी होता है। The fly remembered his name, तो फ्लाई को उसका नाम याद आ गया। Okay, next. Now this is a story, can you see the picture? ये स्टोरी है, क्या आप पिक्चर जब भी लीफ की देखेंगे स्टोरी में, आपको स्टोरी में लीफ की पिक्चर दिखाई दे रही है। Say the word give me when you see the leaf to complete the story. जब भी आपको लीफ दिखाई दे आपको कौन सा वर्ड बोलना है? Give me. The cat said to the cow, cat ने काउ से, बिल्ली ने गाय से कहा, please give me some milk, please give me some milk. What will you blank, what will you give me? Leaf का मतलब है गिव मी, तुम मुझे क्या दोगी? आस्क the cow, cow ने पूछा, will you give me grass, क्या तुम मुझे घास दोगी? I have no grass said the cat, cat ने कहा मेरे पास तो घास नहीं है। Will you give me water, क्या तुम मुझे पानी दोगी? आस्क the cow, गाय ने पूछा, मैं तो तुम्हें दूध दूंगी, मिल्क दूंगी, लेकिन तुम मुझे क्या दोगी? क्या तुम मुझे ग्रास दोगी? बिल्ली ने कहा मेरे पास तो ग्रास नहीं है। फिर क्या तुम मुझे पानी दोगी? I have no water, मेरे पास कोई पानी नहीं है। सेड the cat, cat ने कहा, but I will say thank you, लेकिन मैं तुम्हें thank you बोलूँगी, if you give me milk, अगर तुम मुझे मिल्क दो। Good said the cow, cow कहती है good, then I will give you milk, फिर मैं तुम्हें मिल्क दूंगी। Now write the words give me next to leaf. अब लीफ के बाद आपको सभी जगह गिव मी वर्ड लिखना है। गिव मी, गिव मी, पहले पढ़ना है, give me, okay. Next, now project work, write what is the meaning of your name. आपके नाम का क्या मतलब है? Can you find out, क्या आप ढूंढ सकते हैं, पता लगा सकते हैं? Tell it to the class, class में बताइए जो भी आपका नाम है उसका क्या मतलब है। अपने पेरेंट्स से आप पूछिए, उन्होंने आपका नाम रखा तो ज़रूर उसका कोई मतलब होगा। Let us speak. Look at the pictures, pictures given है उनको देखिए। Read the words below each picture, her word के, हर पिक्चर के नीचे वर्ड है। Blur, blue, black, blanket, pl, plum, plate, plant. Okay, Write sentences using words given above. अब ऊपर जो वर्ड्स दिए हैं इनको यूज करके सेंटेंसेस लिखना है, लिखने हैं। One has been done for you, एक आपके लिए लिख दिया गया है। Rohit has a blue blanket, Rohit के पास एक ब्लू ब्लैंकेट है। ब्लू और ब्लैंकेट हमने यूज कर लिए वर्ड्स। ब्लैक से कोई सेंटेंस बनाइए तो आप कह सकते हैं I have a black pen, या फिर the, uh, cat is black, the cat is black. Okay, next, now, uh, blue हो गया, ब्लैक हो गया, ब्लैंकेट हो गया, plum and plate. So the plum is on the plate. Plum कहाँ पर है? प्लेट के ऊपर है, प्लेट पर रखी है। सो द, इसमें अंडरलाइन करना है ब्लैक को, the plum is on the plate. Plum और प्लेट, ये दो वर्ड्स इसमें आए हैं। नेक्स्ट, एक और वर्ड बचा है plant. So the plant is green, but space नहीं है, तीन ही सेंटेंसेस के लिए जगह थी। आप फोर्थ यहाँ पर खुद से लिख सकते हैं, the plant is green. Okay, चलिए दैट्स ऑल स्टूडेंट्स, इसी के साथ चैप्टर ओवर होता है। होपफुली अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा, स्टोरी आपको अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching.